दो, तीन, चार, और कीज़ देंगे, ऐसे होल्ड कर दिये, मेरे तो देखते ही हाथ खड़े आगे, गुड मॉर्निंग दोस्तो, अपने श्रीर को स्वस्त रखने के लिए हमें सुबा जल्दी उठना चाहिए, और सुबा जल्दी उठने के बाद हमें सैर करनी चाहिए, और योगा करना चाहिए, या किसी भी तरह का वेयाम करना चाहिए, अपने श्रीर को स्वस्त रखने के लिए, आज हम आपको दिखाएंगे कि कौन-कौन से आसन सुबा योगा के करने चाहिए, जिससे हमारा श्रीर स स्वस्त्र रहा सके और आप हमारे साथ मिश्राजी जुडने जा रहे हैं हां जी मिश्राजी आपका बहुत-बहुत स्वागत है सभी को ओम नमस्ते पडाम हमारे हर्जीत आपका बहुत-बहुत धन्यवाद जी योगा के बारे में आप हमारे दर्शकों को कुछ बताएं कि य योगा योगा एक पूरण शरीर को स्वास्तर ह लिए एक हमारा हूँ है, तो हम सरीर के सौशतर रखने के लिए बड़े ही ऑर हैं, तो चाहे वो स्टार्टिंग जहां से करें लेकिन सुबा सुबा कुछ ना कुछ करें ज़रूर उससे हमारा सरीर भी सौशतर होगा, तो आज ह फायदे भी बताएंगे कि हमारे जीवन में कैसे basic कितने आसन हैं कि जिनको हम करें और उसका लाव उठाएं और जीवन में एक होनहार और खोसहाल जीवन बनाएं जैसा कि दोस्तों आपको पता कि करोना काल चल रहा है जिसमें कि हमें अपनी हम्मुनिटी पावर को स्ट्रोंग करने के लिए सुबह जल्दी उठकर सैर करें योगा करें योगा के कुछ आसन जो हम आपको बताएंगे वह आसन आप डेली रूटीन में कर सकते हैं हां जे मिश इम्मुनिटी के लिए आप गिलोए गिलोए का योज यूज करें आप गो आर्ग पीएं आप नोर्मल भोजन करें आप देखें इम्मुनिटी आपकी वैसे परकरार रहेगी लेकिन अगर कोई काता है या कोई अधर कंपनी करती है कि आप हाथ धुल लें उससे आपकी हमको उसके लिए शेयर करें योग करें तो कुछ आज आपको योग की असन बताते ही सिंके है पहले प्रणयाम के बारें बता है प्रणयाम के बाद हमको कुछ ऐखल लगे आप उस आसन में बैड़ जाए ये जरूरी नहीं बोडी की चम्टा के अनुसार सुख असन सिधासन यह मारा सिधासन हो गया उसके बाद इसी पैर को हम उठाएंगे और इस पैर को ऐसे रखें कोई कुछ करना कोई मंतर नहीं पढ़ना कोई किसी तरह का कुछ नहीं यह मारत प्दमासन हो गया इस आसन में अगर हम बैठें तो हमें तो और लाब है लेकिन कोशिश करें कि अपनी बोड़ी की छमता के अनुसार उतना बैठें जितनी बोड़ी आपकी अलाव करती है तो सबसे सही लगेगा आप लोगों को सुखासन सुखासन में या सिधासन में भी बैठ सकते हैं सिधासन में से कोई बहुत बड़ी बात नहीं है या एक और चोथा आसन आता हमारा की वजरासन वजरासन इस आसन में भी अपना योग प्रणयाम कर सकते हैं तो अभी आरजीत जी ने बहुत अच्छी बात कहीं कि इम्मुनिटी बुश्टर इम्मुनिटी को कैसे बढ़ाएं रोग प्रतिरोधक छमता तो हम उस पर ही चर्चा करेंगे देखो सबसे पहले तो नॉर्मल जो हमारे बेसिक हैं कपाल ब माति द्यान मुद्रम बैठ जाएं कि यह हो गया हमारा कपाल माति कपाल कपाल माने माथा भाति माने होता दीब्रता आभा सुंदर प्रकार तो हम अपने अपने किसमत को चमकाएं कपाल बाति से इसको बहुत हैं कि यह कीक्ग ओफ दी आल परणयाम कि दूसरा आताएं हमारा ऐट लोम फिलोम अलों मiesoम अपना एग Wanna just सब्सक्राइब हैं राइट से नरे के तो लेफ्ट से छोड़ दें से लेइं कर लेफ्ट से लेंके तो राइड से छोड़ दें अं लोंग इसका रैसियो बना लें 369 तीन सेकंड स्वांस को लेंगे छे सेकंड स्वांस को होड करेंगे अपने अग्या चकर पर और नो सेकंड में स्वांस को रिमूब कर देंगे ऑफिर आप इसका लाप करें से हमारे 72,12,10,202 नस्ञाडियां हמारी एक्टिव होती हैं उसले को अगर पूरे जाल को इतना तीन राउंड में घुमा। तो यतिनी नस्याड और हं हमारे सरी भीन तो अन्लोम विलोम सुद्वांस लीए स्वांस को hold किये अब फिर स्वांस को छोड दी यह तो था अमारा उसके बाद आता है कि मन को एक आगर रखना है मन को सांत रखना है चित को सांत रखना है क्योंकि आज लोग आज के डेड़ में मैं देखता हूं आज कल लोग इतना दुखी हो रहें पता नहीं कहां से स need लेके टेंसन पाल के बैठे हैं तो उसके लिए यह आप यह तीन प्राणयाम हमारे जरूर करें प्रणाव प्रणायाम ओम ध्वानी और उसके बाद ध्यान तो आओ बोडी को फिट करने के लिए हम कुछ आज और प्रणयाम हो गया अब हम आपको एक्सरसाइज बताते हैं तो एक्सरसाइज के लिए देखो जितना हमारा सरीर फ्लक्सी होगा तो हम कुछ पूसब बताते हैं आओ जी हरजी जी भी आप हमारे साथ आजो अब देखो ऐसे होगे तो आप हम लोग शुरू करते हैं कितनी बार कर लें दस बार दस बार एक, दो, तीन, चार, पाँच, चे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा ठीक है, अब इसको चेंज कर देते हैं, इसको चेंज कर देंगे, इस्तिती ऐसे रहेगी, अब हम क्या करेंगे, अपने चेश्ट को राइट की तरफ लाएंगे, एक, बहुत बढ़िया, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच की बात, हम अब क्या करेंगे, तीसरे राउंड उस पर आती जाएं, बहुत बढ़िया, और उसके बाद चेंज कर देंगे, इसको, देखो कैसे करना है, करेंगे, तोड़ा बोड़ी रेलाक्स भी हो जाएं, इसरा आजो, तारासन कर ले, तारासन कर लेते हैं, और रोड़ी को कीज देंगे, और कीज देंगे, और कीज देंगे, पर फास को चोटे हुए, आथों को, सर पर रखेंगे, एक बात लिए, तोज़ाट चोटे हुए, बोड़ी को नोर्मल कर ले, प्रिशासन कर ले, इस पार को ले, ऐसे, रखेंगे, चाबबास, हाथों को ऐसे लिए, हाथों को ऐसे लिए के उपरे, पतेलियां, आपस में पड़ाम उत्राने हो जाएंगे, सोल्डल को पूरा खिचाब आने दे, मन को सांत होने दे, किसी तरह का कोई खिचाब नहीं, कोई ब्याद ही नहीं, कोई ब्याद आने, अब तो आशको छोड़ते हुए, हाथों को नीच से ले ले, चलो, देखो इस तरीर को फिलक्सिट नाने के लिए, पैर को खोले, और हो जो, और हो जो, और हो जो, अब हम लोग क्या करेंगे, बड़ा असान साहे, हमारे सरीर की रेड़ी के हट्डी को, और बार्जियों को फिलक्त करने के लिए, तो एक बार देख लो, उसके बार दोबारा कर लेंगे, अब स्वांस को छोड़ते हुए, बहुत बड़िया, अब गर्दन को नीचे लगाते हुए, अब फिर पैरों को कैसे लाना है, पैरों को ऐसे, कोई खिचाओ ना है पैरों के, कोई वो ना हुआ, अब बुलकुल हाथ रीचे लगाने है, हाथ हा, रीचे जमीन पर, लगाने है, जुखते वो ऐसे, हाँ, पाधास्तासन, उसके लिए क्या करना है, वह भी बहुत लाब कहरी है, हर जी ने बहुत अच्छी बात कही, उसके लिए, क्या करना है, यह तर आ जाओ, जेखो, ऐसे है, इसे बुए, हुए फासान और जाओ म nocap ई जबा कहरी है, इसे यह कम से कम, पचास बार को गरें आपको यह इने एढन वासनु ऑजरो दिलास, हमा पक्राइब का चाहवा में पास बारन हभा में, यह कम से जयाओं पचास बार को परें इंसेरें, तो हमागो दिखनें बहुत बढ़िया स्वांच छोड़ते हुए बहुत बढ़िया अब मस्थिस को अपने घुपनों पर लगा दे लिए बहुत बढ़िया देखो फ्लक्सिबिल्टी के लिए तो जितना हम अपने राउंड कमर को दे देंगे ऐसे दिए और राउंड तो दूसरी तरफ ऐसे सरीर को यह तो है उसके बाद इसके साथ दूसरा आता है कि अगर हम देखो आओ मेरे साथ देखते हैं करो प्राक्टिस हाथों को लिए वाकासन में क्या करना है इन हाथों को लिए एक बाद देख लें मुझे आप आएज लिए ऑगा दो क्या है ए अप्रत देंगे इसके बाद में यह हो गया उसके वाद सीरस आसन सीरस अट एगे अब नहीं माना नहीं को देखो सीर सासन का फार्मूल के है हाथों को ऐसे लिए हाथों को यह जमा दें ऐसे और उसके लाद कुछ नहीं करना कि अब यह रहा हमारा कि उसके बाद हम एक आसन आता है पश्ची मुतान असन आज कल बंबे में महिलाओं को जितनी अक्टर से न उनको बहुत ज्यादा सोख आ गया है तो उसका आसन है पश्ची मुतान असन ऐसे गए पहरों को ऐसे लिए दंडासन में बैठ गए और यह हमारी पूरी बोड़ी को फिट रखता है जैसे हमारी चाहे वो दीपका पादकोंड हो चाहे जितनी अक्टर हैं जितनी टोप 10 में हैं वह सो सो बार सिल्पसटी जी होगी सिल्पसटी जी सो बार रूटीन में करती हैं अब देखें पेट कमर सोल्डर यह सब अपनी अस्थान पर अपनी बोड़ी को बिल्कुल फिट इसको इसमें ध्यान रखेंगे माते को अपने घुटने पर लगा दें हाथों को यहां पकड़ें और कौनिया जमीन पर लगा दें तो यह बहुत लाबकारी आसने यह अगर हम करेंगे तो आप देखेंगे कि विल्कुल हमारा शरीर फिट हो जाएगा ना पेट होगा ना बेट होगा ना कुछ होगा तो दोस्तों आपने देखा कि मिश्रा जी ने हमें योग करके दिखाया और बताया कि योग करने से हमारे शरीर को क्या क्या फायदे मिल सकते हैं आप भी इन योग को करके अपने शरीर को स्वस्त बना सकते हैं और मिश्रा जी ने देखिये कि किस तरह से अपने शरीर को maintain रखा हुआ है और मैंने भी कोशिश की इस योग इनके साथ करने की लेकिन मुझसे भी वो योग अभी प्रॉपर ढंग से और सही ढंग से नहीं हुआ जितना सफाई से यह कर रहे थे और जितना फ्लेक्सिवल इनका श्रीर था और आप भी इस योग को करें मिश्रा जी आपकी एज कितनी हो अब भी वीडियो के अंदर देखके उस योग को ट्राई करके देख सकते हैं कि आपकी फ्लेक्सिविल्टी कितनी है बात और है ब्रता जी एक बात और है मैंने अभी ओपन किया था बताया था कि मेरे से दस साल बड़ा है ब्यक्ति हमसे कुस्ति में लड़ जाए यह मुझस कर लें देखे कि मिश्रा जी ने आपर अपने से दस साल कम वाले कोई भी लड़का है कोई भी एजड विकती है उस सब को चैलेंज दे दिया कि उनकी फ्लेक्सिविल्टी उनके साथ कोई भी रेस लगा सकता है और आप भी देखकर इस योग को करें ताकि आप भी अपने आ अबरान जी के साथ करनाल